Hello student, आज अपन एक practical कर रहे हैं, जिसमें अपन को एक bell दे दी है, एक switch दे दिया, one way switch, एक push button दे दिया और एक indicator lamp दे दिया, इन सब को अपन को जोड के connection करना है, और connection करके अपन को यह बताना है कि push button को अपन push करेंगे, तो indicator lamp तो जले गई, साथ में bell भी बजेगी, तो यह अप समान क्या क्या चाहिए, push button switch चाहिए, one way switch चाहिए, bell चाहिए, और indicator lamp चाहिए, तो सबसे पहले तो अपन को समान चाहिए, यह कटा कर लेते हैं, फिर एक circuit diagram बनाते हैं, यह diagram आप देख रहे हो, circuit diagram के इसाब से, अपन देखते हैं कि किसको one way switch को indicator lamp से कौन सा ताड जोडना है, indicator lamp से, push button से कौन सा ताड जोडना है, और bell को कैसे जोडना है, तो अपन कोई भी practical करते हैं, तो सबसे पहले अपन को circuit diagram आना चीए, circuit diagram अगर अपन को यादे तो अपन practical के connection जरूर कड सकते है, तो सबसे पहले अपन देखते हैं, सबसे पहले तो यह आपके पास आया है, phase और neutral के दो तार निकाले हैं तो अपने यह दो तार निकाल दिये फेज और न्यूट्रल के ठीक है फिर फेज और न्यूट्रल को फिर अपने क्या किया है वन वे स्विच का जोड़ा है तो यह फेज फेज जो तार आया है यह अपने पास आया है तार इसका एक पॉइंट से पुस्ट बटन के एक इससे जोड दिया फिर पुस्ट बटन से अपने पास क्या है पुस्ट बटन से एक जा रहा है इंडिकेटर में और एक जा रहा है बैल में तो पुस्ट बटन से एक तो गया बैल में यह देखो बैल में गया और एक अपने इंडिकेटर में गया है जो अ आपके न्यूटल में जा रहा है तो बैल से जो दूसरा कनेक्शन है वह आपका इसमें इसमें जाके फिर आपके न्यूटल में जा रहा है तो यह अपना यह कनेक्शन है अब अपन इसका जोड के देखते हैं सर्किट पूरा कनेक्ट करके कि बैल फुस्ट बटन को पुस्ट क आएगी आपके पास बैल की यह देको बल भी चल गया और बैल भी बजी एक बार वापस करके बताइए ठीक है तो यह आज अपने एक प्रैक्टिकल किया है अगर अपने पास समान आ गया अगर एक बैल दे दिया वन वे स्विच दे दिया पूस बटन दे दिया इंडिकेटर दे दिया है तो उसको कनेक्ट करके अपने है आज प्रैक्टिकल किया है